लगभग 48 गंटों के बाद सल्मान खान साहब को काला हिरन शिकार मामले में बेल मिल चुकी है जी हाँ दो दिनों से सल्मान खान साहब जेल में थे 48 गंटे पहले यानि की 5 अपरिल को दो पहर सल्मान को 5 साल की सजा सुनाई गया और उसी वक्त उन्हें जोटपूर सेंट्रल जेल ले जाये गया तब से सल्मान जेल में ही बंद थी कैदी नंबर 106 के रूप में लेकिन अब सल्मान को जमानत मिल चुकी है और उसके बाद ही सल्मान के फैंस में काफी खुशी है खुशी से जूम उठे हैं सल्मान के फैंस नमशकार मैं हुआ विशीक बात चल रही है सल्मान खान साब के बारे में जो पिशले 48 घंटों से लगतार जोदपूर सेंट्रल जेल में पंद हैं लेकिन अब सल्मान को कुछ ही घंटों में चेल से बाहर निकलते देखा जाएगा सल्मान को जमानत मिल चुकी है पचास हजार के मुचलके पर वही पर सल्मान को कोट ने हिदायत दी है क्यों है साथ मई को फिर से हाजरी देनी होगी वही पर वो विदेश नहीं जा सकते हैं कुछ शर्तों के अधार पर सल्मान को ये जमानत दी गई है माना जा रहा है कि एक महिने के लिए उनकी सजा सस्पेंड की गई है पर फिलाल तो सलमान को जमानत मिल गई है बेल मिल गई है अब सलमान आज शाम 6-7 बजे तक जेल से रिहा हो जाएंगे जेल से बाहर आ जाएंगे सलमान और उसी वक्त माना जा रहा है कि वो मुंबई के लि रहा वही पर सल्मान के मुंबई स्थित अपार्टमेंट यानी की गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर भी फैंस काफी खुश हुए रियक्शन्स में उन्होंने बताया कि उन्हें पूरी उम्मीद थी वो दुआ कर रहे थे लगतार 48 घंटों से कि सल्मान को रिहाई मिल जाए इसलिए फैंस में काफी खुशी की लहर है आपको बताते चलें कि कई ऐसे फैंस जो सल्मान की चेल की वज़े से काफी परिशान थे कुछ सल्मान के अपार्टमेंट के बाहर लगतार 48 घंटों से खटे थे तो कुछ जोतपुर तक पहुँचे थे अपनी में एक नन्ही बच्ची भी जो भूख हरताल पर बैठ गई थी रो रो के परिशान थी उसका वीडियो काफी वाइरल हो रहा था अब उसने अपनी भूख हरताल भी तोड़ दी है तो इस तरीके से हजारो करोडो फैंस सल्मान के एक बर फिर से खुश है सल्मान को जमानत मिल गई है काला हिरन शिकार मामले में बता दें कि कोट ने पांच साल की सजा सुनाई थी दस हजार का जुर्माना भी सुनाया था लेकिन अब पचास हजार के मुचलके पर सल्मान को कुछ शर्टों के अधार पर फिलहाल जमानत मिल गई है इस पूरे मामले में इस वीडियो में फिलहाल इतना ही